दोस्तों, हमारे भारत देश में घूमने और दर्शन करने के लिए बहुत से धार्मिक स्थल हैं जहां पर जाने से आपके मन को शांति मिलेगी। उन्हीं धार्मिक स्थलों में से एक स्थल मिर्जापुर है, जहां पर मां विंध्यवासिनी का मंदिर है। यदि आप भी मां विंध्यवासिनी के दर्शन के लिए जाना चाहते हैं तो आप हमारे इस वीडियो के द्वारा दी गई जानकारी के माध्यम से आसानी से मां विंध्यवासिनी के दरबार में पहुंच सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको मिर्जापुर यानी मां विंध्यवासिनी के धाम से जुड़ी सारी जानकारियां देंगे। लेकिन इससे पहले कि वीडियो में आगे बढ़ें, यदि अभी तक आपने हमारे चैनल Yatra Guru को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल बनी बेल आइकन बटन को जरूर दबाएं ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। विंध्याचल धाम उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले के एक कस्बे में स्थित है और विंध्याचल धाम की दूरी मिर्जापुर शहर से लगभग सात किलोमीटर की है। विंध्याचल धाम एक धार्मिक पर्यटन स्थल है। यहाँ पर आपको माँ दुर्गा के कई मंदिर देखने को मिल जाएंगे। आपको बता दें कि माँ विंध्यवासिनी मंदिर इस जगह का प्रमुख मंदिर है, जो कि एक शक्तिपीठ भी है। इसके अलावा विंध्याचल धाम में आप अष्टभुजी देवी मंदिर, काली खोह मंदिर, सीता कुंड, विंध्याचल के गंगा घाट में भी दर्शन कर सकते हैं। विंध्याचल धाम का कस्बा पवित्र गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है। यही कारण है कि इस स्थल की आस्था और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। यहाँ आने वाले सभी श्रद्धालु सबसे पहले गंगा नदी के घाट पर डुबकी लगाकर अपने आप को पवित्र करते हैं। विंध्याचल मंदिर के पास ही गंगा घाट है और गंगा घाट के दोनों किनारों पर आपको स्नान करने की सुविधा मिल जाएगी। यहाँ नाव के द्वारा आप गंगा नदी के दूसरे किनारे पर जाकर स्नान कर सकते हैं। आपको बता दें कि गंगा के दोनों किनारों के बीच में एक शिवलिंग भी स्थित है। घाट के पास पहुंचते ही नाव वाले आपसे खुद बोलेंगे कि चलिए आपको शिवलिंग के दर्शन करा दें। इक्यावन शक्तिपीठों में से एक शक्तिपीठ विंध्याचल मंदिर भी है। मिर्जापुर की मां विंध्यवासिनी देवी की महिमा अपरंपार है। वर्ष भर यहाँ श्रद्धालु देवी मां के दर्शन के लिए आते रहते हैं। विंध्याचल धाम अत्यंत पवित्र स्थान है। जब भी आप मंदिर जाओगे तो रास्ते में आपको मेला जैसा भारी भीड़ दिखाई देगी। वहाँ पर आपको रेस्टोरेंट, प्रसाद की दुकानें, बच्चों के खिलौने, दैनिक इस्तेमाल करने वाली वस्तुओं की दुकानें देखने को मिल जाएंगी। आप यहाँ की दुकानों से प्रसाद ले सकते हैं और आपको बता दें कि जिस भी दुकान से आप प्रसाद लें वहीं पर अपने चप्पल जूते रख सकते हैं। इसके बाद कुछ दूर चलने के बाद आपको शक्तिपीठ दिखाई देगा, जिसके बाद आप सच्चे मन से माँ विंध्यवासिनी देवी का नाम लेकर लाइन में लग जाएं। विंध्याचल धाम में आपको काफ़ी भीड़ देखने को मिल जाएगी, इसलिए इस जगह पर आपको थोड़ा धैर्य रखना पड़ेगा। पूर्वांचल भर में और पश्चिमी बिहार में जनेऊ परंपरा के लिए भी अधिकतर हिंदू इसी धाम के दर्शन के लिए आते हैं। आइए बताते हैं आपको सीताकुंड के बारे में। सीताकुंड नाम का यह स्थान एक छोटी सी पहाड़ी पर स्थित है, जहाँ पर भगवान राम, लक्ष्मण और सीता की मूर्ति लगी हुई है। यहाँ ऐसी मान्यता है कि इसी स्थान पर माता सीता ने स्नान किया था। वैसे तो यह एक साधारण सा जल स्रोत है, लेकिन यह कुंड कभी भी सूखता नहीं है। यहीं के आसपास कई और मंदिर भी हैं, जैसे हनुमान मंदिर, माँ दुर्गा मंदिर, सीता मंदिर।
आपको बता दें कि मात्र नवमी के दिन सीताकुंड पर अधिक संख्या में भीड़ देखने को मिलती है, क्योंकि इस दिन महिलाएं स्नान के लिए यहाँ पर आती हैं। इसके साथ ही सौभाग्य सामग्री का दान भी देती हैं और अपने पितरों को जल अर्पण करती हैं। आपको जानकारी के लिए बता दें कि यहाँ जाने का सबसे बेहतर समय नवंबर से लेकर अप्रैल तक का ही होता है, क्योंकि अन्य दिनों में इस जगह पर बहुत गर्मी रहती है, लेकिन आप कभी भी इस जगह पर दर्शन के लिए आ सकते हैं। आइए अब आपको बताते हैं कि किस माध्यम से आप विंध्याचल धाम पहुंच सकते हैं। ट्रेन के द्वारा विंध्यवासिनी देवी मां के दरबार पहुंचने के लिए सबसे निकटतम रेलवे स्टेशन विंध्याचल है। इस स्टेशन से मंदिर की दूरी तकरीबन एक किलोमीटर के जितना है। इसके अलावा आप मिर्जापुर रेलवे स्टेशन से भी आसानी से विंध्याचल धाम जा सकते हैं। सड़क मार्ग के द्वारा दोस्तों, यदि आप सड़क मार्ग के द्वारा विंध्याचल धाम जाना चाहते हैं तो राष्ट्रीय राजमार्ग दो यानी कि एन एच दो से आराम से जा सकते हैं। इसके अलावा पब्लिक ट्रांसपोर्ट में इलाहाबाद और वाराणसी से उत्तर प्रदेश राज्य परिवहन की बसें भी चलती हैं, जिसके द्वारा आप आसानी से विंध्याचल धाम पहुंच सकते हैं। वायु मार्ग के द्वारा मां विंध्यवासिनी के दरबार पहुंचने के लिए यदि आप वायु मार्ग का सहारा लेना चाहते हैं तो आपको बता दें कि विंध्याचल धाम का सबसे नज़दीकी एयरपोर्ट वाराणसी के बाबतपुर में है। इस एयरपोर्ट को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा लाल बहादुर शास्त्री के नाम से भी लोग जानते हैं। इस एयरपोर्ट से मां विंध्यवासिनी धाम की दूरी लगभग बहत्तर किलोमीटर की है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आज की यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।